यह वीडियो मुख्य रूप से राज्य सरकार द्वारा गेहूं की खरीद हेतु विभिन्न विभागों से लगाए गए अधिकारी और कर्मचारियों की सुविधा के लिए बनाया गया है। जैसा कि आपको मालूम है, इस वर्ष 20 अप्रैल से गेहूं की खरीदी राज्य में शुरू की जा रही है। आप सभी लोगों को मालूम है कि वर्तमान में हमारा प्रदेश covid-19 की समस्या से जूझ रहा है। राज्य सरकार द्वारा निर्धारित किया गया है कि किसानों को अपनी फसल बेचने हेतु परेशानी का सामना ना करना पड़े, इस वास्ते क्रय केंद्रों की संख्या, जिनको हम मंडी के रूप में जानते हैं, उनका विस्तार किया गया है। विगत वर्ष लगभग 400 क्रय केंद्रों पर गेहूं की खरीदी की गई थी। इस बार राज्य सरकार ने सोशल डिस्टेंसिंग के नॉर्म की पालना सुनिश्चित करने हेतु तथा साथ ही किसानों को किसी भी असुविधा से बचाने हेतु क्रय केंद्रों की संख्या बढ़ाने का निर्णय लिया है और लगभग 2000 क्रय केंद्रों पर गेहूं की खरीदी की जाएगी। राज्य सरकार ने निश्चित किया है कि 2000 केंद्रों पर गेहूं की खरीदी सुचारू रूप से सुनिश्चित करने हेतु जो मैन पावर की आवश्यकता पड़ेगी, उस हेतु अन्य विभाग जो पारंपरिक रूप से गेहूं के क्रय कार्य में शामिल नहीं होते, उनसे भी अधिकारी और कर्मचारियों को इस कार्य में लगाने का निर्णय किया गया है। उसी संबंध में यह वीडियो तैयार किया गया है। आपको यह जानकारी देना इस वीडियो के माध्यम से आवश्यक समझा गया है कि आप किस तरह से अपने दायित्व का निर्वहन अच्छे तरह से करें, जिससे कि मंडी में क्रय करते हुए गेहूं का या गेहूं की खरीदारी करते हुए आपको असुविधा का सामना ना हो तथा साथ ही किसान को भी किसी तरह की असुविधा का सामना ना करना पड़े। चाहेंगे कि राज्य सरकार ने किसानों के रजिस्ट्रेशन के लिए एक पोर्टल बनाया है, जिसका नाम है मेरी फसल मेरा ब्यौरा। उस पोर्टल पे जो किसान रजिस्टर्ड हैं उनकी खरीदारी पहले की जा रही है। मंडी बोर्ड की तरफ से एक निश्चित संख्या में किसानों को इनवाइट किया जा रहा है और उन्हीं किसानों से खरीदी करनी है जिनको, जिनके पास मंडी बोर्ड के द्वारा भेजा गया एसएमएस होगा। प्रत्येक मंडी में प्रत्येक क्रय केंद्र पर अधिकतम किसानों की संख्या निश्चित है। शुरू में ये पचास, सौ इस तरह से मंडी बोर्ड द्वारा निर्धारित की जाएगी। तो इससे आपका काम काफ़ी आसान हो जाएगा। आपको मंडी में अत्यधिक भीड़ या उस तरह की परिस्थिति का सामना नहीं करना पड़ेगा जैसा हमेशा होता है। इस बार खरीदी काफ़ी सुचारू और एक नियमबद्ध रूप से होगी।
जो किसान मेरी फसल मेरा ब्यौरा पे रजिस्टर्ड हैं और जिनको मंडी बोर्ड ने आमंत्रण दिया है उस दिन खरीदी के लिए, वो अपना गेहूं लेके आपके केंद्र पर आएंगे। अपना गेट पास कटवाने के बाद जब किसान अपना गेहूं लेके मंडी में आएगा तो जैसा कि आपको मालूम है कि यह खरीदी आड़तियों के माध्यम से की जा रही है, तो वो अपने निर्धारित आड़ती के पास आकर अपना जो गेहूं है वो अपनी ट्रॉली में से उसका ढेर बना के उस निर्धारित जगह पे रख रखेगा। वहाँ पे आड़ती के द्वारा उस गेहूं की गुणवत्ता को सुधारा जाएगा। उसमें झाड़ू, उसमें झरना, उसमें उसका ढेर लगाकर, ढेर को फैलाकर उसके मॉइस्चर को निर्धारित लिमिट में लाने का कार्य ये सब आड़ती के द्वारा किया जाएगा। और जब गेहूं की क्वालिटी गेहूं खरीदी के लिए तैयार होगा तो आड़ती आपको बताएगा और उसके बाद गेहूं का ऑक्शन होगा जिसमें मंडी बोर्ड का कर्मचारी भी शामिल होगा। और अगर गेहूं की जो गुणवत्ता है वो तय मात्रा के अनुरूप है तब आप उसको अप्रूव करोगे कि ये खरीदा जाने योग्य गेहूं है। उसके बाद उस गेहूं की भराई जो बोरे आड़ती के पास खरीदी संस्था के द्वारा प्रदान किए जाएंगे उसमें होगी। 50 किलो की मात्रा में गेहूं की भराई करनी है। किसान अपने गेहूं को एक ढेर के रूप में आड़ती द्वारा निर्धारित जगह पर लगाएगा। उसके बाद आड़ती लेबर के माध्यम से जो गेहूं में बाह्य पदार्थ हैं जैसे तूड़ी है, घास है, मिट्टी है, उनको लेबर के द्वारा झाड़ू, झरना और पंखे की मदद से उनको उससे गेहूं से अलग करेगा और गेहूं को जो भारत सरकार और राज्य सरकार द्वारा निर्धारित मापदंड है उसके अनुसार प्रस्तुत करेगा। यहाँ पर देखने आपको यहाँ ध्यान रखना है कि जो गेहूं की गुणवत्ता के मापदंड हैं उसमें बाह्य पदार्थ हैं, बाह्य पदार्थ में आते हैं जैसे तूड़ी है या घास के तिनके हैं या मिट्टी है या उस तरह की चीज़ें, इनकी मात्रा 0.7 प्रतिशत से ज़्यादा ना हो। फिर है अदर फूड ग्रेन जैसे सरसों के दाने हैं या किसी और खाद्य पदार्थ के दाने हैं, उसकी मात्रा दो प्रतिशत से ज़्यादा ना हो। क्षतिग्रस्त दाने हैं, क्षतिग्रस्त दाने वो दाने हैं जो काले हो गए हैं, उनकी हम आपको ये जो पिक्चर दिखा रहे हैं इससे भी आपको समझने में सुविधा होगी कि किन दानों को क्षतिग्रस्त दाना माना गया है। जैसा कि आप इस Video में देख रहे हैं कि इस प्रकार के दाने क्षतिग्रस्त दाने हैं। इस तरह के दानों की संख्या दो प्रतिशत से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। उसके बाद आंशिक रूप से क्षतिग्रस्त दाने हैं, जैसा कि आप Video में देख रहे हैं इस तरह के दाने आंशिक रूप से क्षतिग्रस्त दानों के अंतर्गत आते हैं। इस तरह की दानों की भी संख्या चार प्रतिशत से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। उसके अलावा आप आप जैसा कि अभी Video में देख रहे हैं, टूटे हुए दाने, सिकड़े हुए दाने, जो दाना सिकड़ जाता है जिसको श्रिवेल्ड ग्रेन बोलते हैं, या आम बोलचाल की लहजे में हम उसको बोलते हैं पिचक गया दाना, सुकड़ गया, और टूटा हुआ दाना जो पूरा दाना नहीं है, जिसके दो टुकड़े तीन टुकड़े हो गए, इस तरह के दानों का प्रतिशत भी छः प्रतिशत से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और एक महत्वपूर्ण बिंदु इसमें है कि जो इसमें मॉइस्चर कंटेंट है, जो नमी की मात्रा है, ये काफ़ी महत्वपूर्ण मुद्दा है। नमी की मात्रा भी गेहूं में 12 प्रतिशत से कम होनी चाहिए। अगर 12 प्रतिशत से ज़्यादा नमी की मात्रा होती है तो उस पर वैल्यू कट लगता है, यानी कि उस पर जो न्यूनतम समर्थन मूल्य है उस पूरे का भुगतान नहीं होता, उसमें एक कटौती की जाती है जो 12 परसेंट से लेकर 13 परसेंट तक एक परसेंट और 13 परसेंट से जो 12 परसेंट से 14 परसेंट तक उसकी नमी की मात्रा के अनुसार निर्धारित होती है यह कटौती। तो इन सब बातों को ध्यान में रखकर आप गेहूं की ढेरी को पास और फेल कर सकते हैं। जैसा कि आपको मालूम है कि mandi में जो बोली लगाने का काम है ये दिन में दो बार या जो वहाँ की mandi की आवश्यकता है उसके अनुसार mandi समिति निर्धारित करती है। तो जो गेहूं की ढेरी इन सब गुणवत्ता नियमों और नमी की मात्रा के अनुसार आपको लगता है कि ये पास है, उसको आप पास कर देंगे और उसके बाद उसका बोरों में भराई का और बाकी कार्य शुरू हो जाएंगे। और अगर आपको कोई लगता है कि कोई ढेरी निर्धारित गुणवत्ता से के अंतर्गत नहीं है तो उसमें आप फिर से झरना, पंखा और इन सब चीज़ों के द्वारा उसको निर्धारित गुणवत्ता में लाने का निर्देश आड़तिया को दे सकते हैं। अगर किसी ढेरी में आपको लगता है कि इसमें मॉइस्चर जो कि नमी निर्धारित मात्रा से ज़्यादा है तो उसको धूप में एक्सपोजर दे देते हैं, ढेरे को थोड़ा फैला के और उसमें दो तीन चार घंटे धूप के धूप में रख देते हैं, जिससे कि नमी की मात्रा उसमें कम हो जाए। आपको ये निश्चित करना है कि जिस गुणवत्ता जो ढेरी आप अनुमोदित कर रहे हैं, जिस ढेरी को आप पास कर रहे हैं खरीदी के लिए, वो इस गुणवत्ता और इस नमी की मात्रा के अंतर्गत ही होनी चाहिए। ये बहुत महत्वपूर्ण जिम्मेदारी है, क्योंकि ये जो गेहूं आप खरीद रहे हैं, जिस ये आगे मिड डे मील में बच्चों को दिया जाएगा, बीपीएल और एपीएल में जो निर्धारित लाभार्थी हैं उनको दिया जाएगा। ये पूरी तरह से मानव कंजम्पशन और हमारे खाने पीने के के लिए आप खरीद रहे हैं, तो आप इस चीज़ का विशेष तौर पे ध्यान रखें, चूँकि आप हो सकता है कि पहली बार ही इस तरह के कार्रवाई कर रहे हों खरीदने की, तो आप इस चीज़ का ध्यान रखें कि ये मानव या मनुष्यों के खाने के योग्य पदार्थ आप खरीद रहे हैं, जो छोटे बच्चों को स्कूलों में कहीं पे भी दिया जा सकता है, तो आप गुणवत्ता का विशेष रूप से ध्यान रखें। अब जब आप एक बार इसको गुणवत्ता में सही पाते हैं तो आप इसको जो मंडी बोर्ड की बोली है उसमें आप इसको ओके कर देंगे, अप्रूव कर देंगे, अनुमोदित कर देंगे, पास कर देंगे। आपके द्वारा पास होने के बाद इस गेहूं को बोरों में भरा जाएगा। यहाँ ध्यान देने योग्य बात यह है कि ये बोरे खरीदी एजेंसी के द्वारा प्रदान किए गए बोरे होने चाहिए। इस पे आड़तिया एक दिशा निर्देशों के अनुसार स्टेंसिल लगाएगा जिसमें आड़तिया का नाम और मंडी का नाम होगा। यह स्टेंसिल नीले रंग का होगा। भारत सरकार ने इस बार नीले रंग को अनुमोदित किया है, नीले रंग को पास किया है। यह स्टेंसिल इसलिए लगाया जाता है कि भविष्य में जब यह गेहूं पीडीएस में, मिड डे मील या आदि योजनाओं में बटे तो इसकी गुणवत्ता, इसकी क्वालिटी सुनिश्चित की जा सके। उस समय हमारे को पता लग सके कि किस मंडी से और किस आड़तिया के द्वारा और किस क्रय अधिकारी किस के द्वारा इसको खरीदा गया है। तो आपको ध्यान रखना है कि अप्रूव्ड बैग जो एजेंसी के द्वारा दिए गए हैं उन्हीं में गेहूं को भरा जाए और प्रत्येक बैग में 50 किलो गेहूं भरना है, जो उसका वजन किया जाना है। बैग प्लस गेहूं का वेट 50 किलो प्लस बैग के वेट के बराबर होना चाहिए। यह स्टिचिंग बोरे में 50 किलो गेहूं सुनिश्चित करने के बाद ही की जानी है। प्रत्येक बोरे का भार करने के लिए प्रत्येक अधिक प्रत्येक आड़तिया के पास वेइंग स्केल एक या दो उपलब्ध हैं और प्रत्येक बोरे का वजन अच्छी तरह से करने के पश्चात उसको डबल स्टिच किया जाएगा। डबल स्टिचिंग इसलिए किया जा रहा है जिससे कि अगर एक स्टिच टूट गई तो दूसरी स्टिच गेहूं को बाहर निकलने से रोक सके। चूँकि इस गेहूं को का भंडारण छः महीना, एक साल या उससे भी ज़्यादा अवधि तक किया जा सकता है, तो इसकी स्टिचिंग अच्छे से करने का निर्देश दिया गया है। इस तरह भरे हुए बैग तैयार होने के बाद किसी भी किसान के द्वारा प्रदान किए गए गेहूं की सही मात्रा का निर्धारण होता है और आड़तिया के द्वारा जो जे फॉर्म काटा जाता है उसमें इसी मात्रा को दर्शाया जाता है और किसान भाई को भी उसकी फसल का भुगतान इसी वास्तविक मात्रा के अगेंस्ट होता है। उसके पश्चात आपको यह सुनिश्चित कराना है कि समय अनुसार इस गेहूं का उठाव भंडारण केंद्र, जिसकी आपको पूर्व में जानकारी दे दी जाएगी, उस तक कराया जाए। आपको सुनिश्चित कराना है कि आपके द्वारा खरीदा गया गेहूं दिन प्रतिदिन समयानुसार भंडारण केंद्र पर भेजा जा सके, जिससे इसमें किसी भी तरह की क्षति की संभावना ना हो। आपसे अनुरोध है कि परिवहनकर्ता या ट्रांसपोर्ट कॉन्ट्रैक्टर जिसके द्वारा ट्रक आदि प्रदान किए जाएंगे और इन गेहूं को आपकी mandi से भंडारण केंद्र तक ले जाएगा, उसके साथ आप समयानुसार कोऑर्डिनेशन रखें, जिससे कि उसको पूर्व में ही आप सूचित कर दें कि आपको mandi में कितने ट्रकों की, कितने वाहनों की आवश्यकता होगी। उसके बाद परिवहनकर्ता या ट्रांसपोर्ट कॉन्ट्रैक्टर जिसके द्वारा इन बैग्स को, इन बोरों को mandi से भंडारण केंद्र तक ले जाया जाएगा, उसका बड़ा अहम रोल है। आपसे अपेक्षा है कि उसके साथ प्रॉपर तालमेल रखें, उसको पूर्व में ही सूचित कर दें कि कितने वाहनों की आपको आवश्यकता होगी, जिससे कि आपके द्वारा खरीदे गए गेहूं के बोरों को समयानुसार भंडारण केंद्र पर भेजा जा सके। आपके द्वारा खरीदे गए गेहूं को mandi से भंडारण केंद्र तक ले जाने के लिए रिलीज़ ऑर्डर या जिसे आम बोलचाल की भाषा में इनवर्ड गेट पास भी कहते हैं, जारी किया जाएगा, जिसमें आप यह इंगित करेंगे कि कितनी मात्रा को ले जाने की, कितने बैग्स को ले जाने की अनुमति आपने परिवहनकर्ता को दी है। यह बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि जब आप रिकनसाइल्ड करेंगे आपके द्वारा गोदाम में भेजी गई मात्रा तथा गोदाम में वास्तविक रूप से पहुंची गई मात्रा को, उसके बाद ही आपकी खरीदी पूर्ण मानी जाएगी। यहाँ यह महत्वपूर्ण है कि mandi से आपके द्वारा काटे गए रिलीज ऑर्डर के तहत जो मात्रा ट्रक में लोड की गई है और उसका जो वजन धर्म कांटे पे mandi के पास, mandi प्रांगण में स्थित या उसके आसपास स्थित धर्म कांटे पे किया जाता है और यदि वजन में कमी पाई जाती है तो इसकी रिकवरी आड़तिया से की जाती है। और इस पहले धर्म कांटे के वजन और भंडारण केंद्र में स्थित या उसके आसपास के धर्म कांटे पर किए गए वजन में यदि कोई अंतर आता है, कमी आती है, तो उसकी जो भरपाई है वो परिवहनकर्ता यानी कि ट्रांसपोर्ट कॉन्ट्रैक्टर से की जाएगी। मैं इस बिंदु को पुनः बोलना चाहूँगा क्योंकि यह बहुत महत्वपूर्ण बिंदु है।
कि भंडारण केंद्र पर किए गए वजन या भंडारण केंद्र के समीप धर्म कांटे पर किए गए वजन को ही अंतिम वजन माना जाएगा। खरीदी एजेंसी इसी वजन के अनुसार भुगतान करेगी। यदि मंडी में किए गए वजन और इस अंतिम वजन में कोई अंतर आता है, कोई कमी होती है, तो उसकी रिकवरी, उसकी वसूली संबंधित चाहे आड़तिया हो चाहे परिवहनकर्ता हो, और यदि कोई कर्मचारी उसमें दोषी पाया जाता है तो उससे की जाएगी। यहाँ यह बहुत महत्वपूर्ण है कि डे टू डे बेसिस पे जो खरीदी की जा रही है, जो गेहूं की मात्रा मंडी से भंडारण केंद्र पे भेजी जा रही है और जो भंडारण केंद्र पर रिसिप्ट मात्रा है, इन तीनों का आपस में मिलान किया जाए, इन तीनों का रिकन्सिलिएशन किया जाए, जिससे कि किसी भी तरह की गड़बड़ी को रोका जा सके। इन तीनों मात्राओं में यदि कोई अंतर आता है तो आपका दायित्व है कि उसकी रिकवरी, उसकी वसूली संबंधित से कराई जाए। राज्य सरकार ने निर्धारित किया है कि खरीदे गए गेहूं का भुगतान भंडारण केंद्र पर पहुंचने के बाद ही किया जाए। जैसा कि ई पोर्टल के वीडियोस जो मंडी बोर्ड के कर्मचारियों के जिम्मेदारी और परचेज ऑफिसर की सहायता के लिए बनाए गए हैं, उसमें भी बताया गया है कि आई फार्म का अप्रूवल आप पूरी तरह से संतुष्ट होने के बाद ही करें। यह सुनिश्चित कर लें कि जो आई फॉर्म बना है वो उसके अंतर्गत आने वाले जे फॉर्म के सही विवरण के अनुसार बनाएं। आपको यह अधिकार है कि यदि आई फॉर्म में कोई त्रुटि है, आप उससे संतुष्ट नहीं हैं, तो आपको उसको रिजेक्ट करने का अधिकार है। आपके द्वारा रिजेक्टेड आई फॉर्म को आड़तिया उसकी त्रुटि को दूर कर कर उसमें दर्शाई गई कमियों को दूर कर दोबारा प्रस्तुत कर देंगे। आपसे अपेक्षा है कि आप आई फॉर्म का अनुमोदन समय अनुसार करते रहें, जिससे कि किसानों को उनके गेहूं का भुगतान समयबद्ध तरीके से किया जा सके। हमारा मुख्य रोल किसान को उसकी फसल का मूल्य सही समय पे मिले और राज्य सरकार सही गुणवत्ता और सही मात्रा के गेहूं की खरीदी कर सके, यह है। आपको यह भी बताना आवश्यक है कि प्रत्येक ज़िले में संबंधित डीएफएससी के नेतृत्व में एक कंट्रोल रूम बनाया गया है। यदि आपको किसी भी तरह की कोई समस्या आती है तो आप कंट्रोल रूम से संपर्क करें। जो ई खरीदी पोर्टल है उस पर भी हेल्पलाइन उपलब्ध है। यदि आपको ई खरीदी पोर्टल से कोई असुविधा होती है तो आप उस पर भी संपर्क कर सकते हैं।
आपकी सुविधा के लिए मंडी बोर्ड ने प्रत्येक खरीदी केंद्र पर कंप्यूटर ऑपरेटर और <clears throat> नहीं, वो कौन भैया? आपकी सुविधा के लिए मंडी बोर्ड द्वारा प्रत्येक केंद्र पर कर्मचारी पोस्ट किए गए हैं। यदि आपको कोई खरीदी की प्रक्रिया में या किसी तरह की दिक्कत आती है तो आप उनसे भी संपर्क कर सकते हैं। आप जिस खरीदी संस्था, राज्य खाद्य विभाग, हैफेड या हरियाणा राज्य भंडारण निगम के लिए कार्य कर रहे हैं, उसके जिला प्रमुख से भी हेल्प ले सकते हैं।